जय जिनेंद्र, कैसे हैं आप सब? aarju ik khwaish में आप सभी का स्वागत है। आज हम बहुत ही विशेष, बहुत ही दुर्लभ ऐसी वस्तु की हम बात करेंगे। पिछली वीडियो में आपने सियार सिंगी के बारे में जाना और आज आप जानेंगे एक ऐसी चीज़ के बारे में। देखिए, नारियल सभी जानते हैं, हरा नारियल, पीने वाला नारियल, जटा वाला नारियल, सूखा नारियल, गट गोला, कई प्रकार के होते हैं और लघु नारियल भी होता है जो छोटे-छोटे नारियल होते हैं। इन सभी का प्रयोग पूजा विधान में किया जाता है, औषधियों में किया जाता है, बहुत सी चीज़ों में इनका आयुर्वेद में भी बहुत इनका उपयोग होता है। लेकिन आज जिस नारियल के बारे में बात कर रही हूँ, तंत्र शास्त्र में बहुत मान्यता है इसकी। तंत्र शास्त्र में एक नेत्र वाले नारियल अर्थात एकाक्षी नारियल सुना आपने होगा, लेकिन हो सकता है आपने देखा ना हो। एकाक्षी नारियल को पृथ्वी पर इच्छित वस्तुओं को देने वाला कहा गया है, इसी कारण इसे चिंतामणि भी कहा जाता है। एकाक्षी नारियल से धन और ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। इसी के साथ ये सभी मनोकामनाओं की भी पूर्ति करता है। एकाक्षी नारियल से सर्व सिद्धि प्राप्त होती है। ये बांझ स्त्री को पुत्र की प्राप्ति कराता है। रोग शांति के लिए ये रामबाण औषधि है। जो भी इसकी पूजा करता है, इन्हें अपने घर में स्थापित करता है, वह शत्रुजयी हो जाता है। ये एकाक्षी नारियल सभी प्रकार के विघ्नों का नाश करता है, शत्रुओं का नाश करता है। ऐसे एकाक्षी नारियल की पूजा उपासना दीपावली की रात्रि में अवश्य करनी चाहिए। किस प्रकार पूजा विधान करना चाहिए, चलिए आज इसी वीडियो के माध्यम से आपको ये सारी जानकारी देने वाली हूँ, तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। चलिए वीडियो आज का शुरू करते हैं। एकाक्षी नारियल की पूजा विधि। दीपावली पर अपने घर के मंदिर में पूर्व दिशा में एक चौकी पर लाल वस्त्र बिछाएं, उसके ऊपर सिद्ध किए हुए एकाक्षी नारियल को लाल अथवा पीले चावल, कोई भी प्रकार के आप चावल ले सकते हैं, चंदन और हल्दी से मिश्रित भी आप ले सकते हैं। इनका आप आसन बनाएं और इस पर आप स्थापित करें। अब ध्यान दीजिए, अगर आपने पहले से स्थापित किया हुआ है तो आप दीपावली पर उस एकाक्षी नारियल को बाहर निकालें, फिर से उन्हें शुद्ध करें और उन्हें एक्टिवेट करें। अगर आपका एकाक्षी नारियल सिद्ध किया हुआ नहीं है, पहली बार कर रहे हैं, तो उसे पंचामृत, गंगा जल और पवित्र जल से शुद्ध कर लेना चाहिए। इसके बाद इस नारियल पर ओम श्रीम ह्रीम क्लीम मंत्र आपको स्क्रीन पर दिया है। इस मंत्र को लाल चंदन से नारियल के ऊपर लिखें। फिर इसके बाद एकाक्षी नारियल पर घी और सिंदूर का लेप करें। जिस तरह से हनुमान जी के ऊपर लेप किया जाता है, उनको चोला चढ़ाया जाता है, ठीक वैसे ही सिंदूर और घी का लेप करें। फिर इसके बाद सोने की या चांदी का वर्क लगाकर इसके ऊपर मोली लपेट दें। इस तरह से एकाक्षी नारियल को पूरा अच्छे से सजा कर पूजा स्थान में रखें और दिए हुए इस मंत्र का ग्यारह माला जाप करें। इस प्रकार से ये नारियल सिद्ध हो जाता है। एकाक्षी नारियल की पंचोपचार विधि से गंध, अक्षत, पुष्प, गुलाल, गूगल की धूप, दीप, नैवेद्य, मिष्ठान आदि से पूजा करें। पूजा करने के पश्चात इस श्लोक को पढ़ें। ग्यारह बार इस श्लोक का पाठ करने के बाद आगे दिए हुए इस मंत्र का जाप करें। प्रत्येक मंत्र के साथ एक सफ़ेद फूल कोई भी ले सकते हैं, कनेर, चंपा, चमेली, सफ़ेद कमल, मोगरा, इनमें से कोई भी फूल आप ले सकते हैं। तो जैसे ही आप एक माला जाप करते हैं, एक फूल आप एकाक्षी नारियल पर चढ़ाएं। दीपावली पर इस प्रकार से एकाक्षी नारियल का पूजन करने और मंत्र का जाप करने से स्थायी लक्ष्मी की प्राप्ति होती है। सभी प्रकार के कष्टों एवं विघ्नों का नाश होता है। इस प्रकार पूजित एकाक्षी नारियल को घर के पूजा स्थान, तिजोरी में, गल्ले आदि में रख लेना चाहिए और इसे बार-बार छेड़ना नहीं चाहिए। लेकिन अगर अलमारी, तिजोरी आदि में ना रखकर आप घर के मंदिर में रखना चाहें तो पूजा स्थान में भी रख सकते हैं। लेकिन हर रोज़ जिस तरह से आप सभी देवी देवताओं का पूजन करते हैं, धूप दीप आदि देकर भोग लगाते हैं, प्रतिदिन इसे धूप दीप दिखाएं। एक, ग्यारह या इक्कीस या एक सौ आठ सफ़ेद फूल चढ़ाकर इस दिए हुए मंत्र का यथाविधि आप जाप करें। ज़रूरी नहीं है कि आप जब जाप करें तो ये आपके सामने ही हो, क्योंकि पूजा विधान करने के बाद दीपावली की रात्रि, पूरी रात्रि आप एकाक्षी नारियल को मंदिर में रखें और सुबह शुभ मुहूर्त में अपने लॉकर आदि जहाँ पे भी आप रखना चाहें गुप्त स्थान पर रख दें। मंत्र जाप आप निरंतर करते रहें। इस प्रकार से बड़ी ही सरल विधि से एकाक्षी नारियल की स्थापना की जाती है और नारियल को अभिमंत्रित किया जाता है ताकि ये एक्टिवेट हो जाए और आपके घर में स्थायी रूप से माँ लक्ष्मी के रूप में वास करें। जिस घर में एकाक्षी नारियल स्थित होता है और उसकी पूजा होती है, वहाँ लक्ष्मी स्थायी रूप से निवास करती हैं। एकाक्षी नारियल से अलग-अलग प्रकार के प्रयोग किए जाते हैं। अष्टलक्ष्मी प्राप्ति के लिए अलग प्रयोग किया जाता है, स्वप्न सिद्धि के लिए अलग प्रयोग किया जाता है, शत्रु बाधा से मुक्ति पाने के लिए अलग प्रयोग किया जाता है, तो प्रेत बाधा मुक्ति के लिए भी अलग प्रयोग किया जाता है। अगर आप वशीकरण प्रयोग करना चाहते हैं तो भी एकाक्षी नारियल द्वारा आप वशीकरण प्रयोग कर सकते हैं। यहाँ पर अब आपको एक उपाय बताने जा रही हूँ। अगर आप जानना चाहते हैं और भी उपाय का क्या विधि है, क्या विधान है, तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। अभी फ़िलहाल आपको स्वप्न सिद्धि हेतु प्रयोग बताने जा रही हूँ। तांत्रिक ग्रंथों में एकाक्षी नारियल से स्वप्न सिद्धि करने का प्रयोग दिया गया है। स्वप्न सिद्धि होने पर साधक को जो भी इस प्रयोग को करेगा, जो भी इस क्रिया को करें, उनको भविष्य के बारे में स्वप्न में ही संकेत मिलने लगते हैं। यह प्रयोग दीपावली, होली, ग्रहण काल, रवि पुष्य, नवरात्रि आदि में संपन्न करना चाहिए। इन सभी अबूझ मुहूर्त में इनको संपन्न किया जाए तो ये सिद्ध हो जाते हैं और स्वप्न में आपको पहले ही भविष्य के बारे में संकेत देने लगते हैं। तो इसके लिए आपको क्या सामग्री चाहिए? अभी दीपावली आ रही है तो दीपावली के स्थिर लगन में रात्रि को ये प्रयोग आप शुरू कर सकते हैं। ये प्रयोग है लगभग सात दिन का। तो क्या है आवश्यक सामग्री इसमें जान लीजिए। सबसे पहले सिद्ध एकाक्षी नारियल चाहिए, कनेर या चंपा के पुष्प चाहिए। किस प्रकार से इसकी सिद्धि करनी है देख लीजिए। घर के मंदिर में या एकांत स्थान में जहाँ पर आपको कोई डिस्टर्ब ना करे, इस तरह की एकांत स्थान आप चुन लीजिए। वहाँ पर इस सिद्ध एकाक्षी नारियल को एक चौकी पर लाल कपड़ा बिछाकर चावल या पुष्प के आसन पर स्थापित कर दें। फिर इसके बाद दिए हुए इस मंत्र का आपको जाप करना है। प्रत्येक मंत्र जप के साथ कनेर या चंपा का एक पुष्प चढ़ाएं। इस प्रकार 108 पुष्प चढ़ाएं, अर्थात एक माला जाप से इस मंत्र को पूरा करें और हर मंत्र के साथ पुष्प चढ़ाएं। पुष्प चढ़ाने के बाद कमल गट्टे की माला से इस मंत्र की 11 मालाएं करें। यह प्रयोग आपको सात दिन लगातार करना है। इस प्रकार से यह प्रयोग सिद्ध हो जाएगा और आपको स्वप्न में भविष्य में होने वाली घटनाओं का संकेत मिलने लगेगा। तो एकाक्षी नारियल का इतना प्रभावशाली यह प्रयोग है, इसे अगर आप दीपावली पर करना चाहें तो अवश्य कर सकते हैं। तो चलिए अभी के लिए आज के लिए इतना ही। वशीकरण प्रयोग, प्रेत बाधा मुक्ति प्रयोग, शत्रु जनित बाधा से मुक्ति पाने का प्रयोग और अष्टलक्ष्मी प्राप्ति हेतु प्रयोग, इनमें से कोई भी अगर आप प्रयोग जानना चाहते हैं तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए फ़िलहाल वाणी को देते हैं विराम। पहली बार अगर आप चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी किया कीजिए ताकि आपके साथ साथ आपके अपने भी इनसे लाभ ले सकें। तो अगली वीडियो आने तक अपना ध्यान रखिए, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए, अपने अपनों का भी ध्यान रखिए और चैनल पर और भी वीडियोस हैं उन्हें भी ज़रूर विजिट कीजिए, उनसे भी भरपूर लाभ लें। आने वाले सभी त्यौहार आपके बहुत शुभ रहें, आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण हों, इसी इच्छा के साथ आज की वाणी को देते हैं विराम। जय जिनेंद्र।